नमस्ते दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आपके लिए एक बहुत बड़ा खुशखबरी निकल के आ रहा है। पश्चिमी कोयला क्षेत्र, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं वेस्टर्न कोलफील्ड, उसमें दोस्तों अप्रेंटिसशिप के लिए अलग अलग पोस्ट पर नोटिफिकेशन निकला है, अलग अलग पोस्ट पर वैकेंसी निकली हुई है। ठीक है, संपूर्ण डिटेल्स इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कौन कौन फॉर्म को भर सकता है, age, salary, syllabus, selection process क्या होता है, सारा कुछ आपको बताएंगे। ठीक है, अब दोस्तों एक चीज ध्यान दीजिएगा ना, इसमें दोस्तों एग्जाम नहीं होता। देखो यहाँ पे लिखा है ना, नो एग्जाम, सीधे भर्ती। तो भर्ती कैसे होती है और अप्रेंटिस जो है ना, ये दोस्तों मैं आपको बता रहा हूं, अगर आप ये कर लेते हो तो शुरू में ही आपको क्लियर कर देता हूं। रेलवे ग्रुप डी का अगर वैकेंसी आता है, आने वाले समय में आने वाला है, अभी 2019 में पिछला वैकेंसी एक लाख चार हजार पोस्ट पर आया था। कभी भी वैकेंसी रेलवे ग्रुप डी में आए ना, तो आपका अगर कटअप दोस्तों बाकी का कटअप 80 जाता है ना, तो आपका भैया कटअप 50 जाएगा। अगर आप ये पूरा वीडियो देख लीजिएगा, समझ में आ जाएगा कैसे। ठीक है, पूरा डिटेल्स में आपको बताने वाले हैं। तो बहुत बड़ा बेनिफिट है रेलवे ग्रुप डी में, तो पूरा वीडियो देखिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहले वेस्ट कोलफील्ड या वेस्टर्न कोलफील्ड में दोस्तों वेरियस पोस्ट पर ट्रेड का वैकेंसी निकला हुआ है अप्रेंटिसशिप के लिए। ठीक है, ग्यारह सौ इक्यानवे इसमें टोटल पोस्ट है। अब अलग अलग ट्रेड का अलग अलग पोस्ट है। अगर आपने दसवीं कर रखा है तब भी भर सकते हो, आईटीआई कर रखा है तब भी भर सकते हो, या हायर क्वालिफिकेशन है तब भी भर सकते हो। तो सबका अलग अलग यहाँ पर पोस्ट है। सबसे न्यूनतम पोस्ट स्टार्ट करते हैं भैया। देखो नीचे यहाँ पर दोस्तों सिक्योरिटी गार्ड, सिक्योरिटी गार्ड का मतलब दोस्तों समझते ही हो आप, साठ पोस्ट है, मात्र दसवीं पास हो ना, ओनली टेंथ पास आप लोग अप्लाई कर सकते हो। सबसे भैया न्यूनतम क्वालिफिकेशन यही मांगा गया। सिक्योरिटी गार्ड सुरक्षा प्रहरी बोल सकते हो हिंदी में, उसमें साठ आपका पोस्ट है, दसवीं पास। सिक्योरिटी गार्ड का काम होता है भैया रखवाली करना, एक तरह से समझ सकते हो आप। चलो इसके अलावा अगर आपने दोस्तों आईटीआई कर रखा है ना, बहुत सारा बच्चा जो रेलवे में खासकर जाना चाहता है आईटीआई कर रखा है, तो भैया किसी भी ट्रेड से आपने आईटीआई कर रखा है ना, सबका अलग अलग सीट है। जैसे आपने इलेक्ट्रीशियन से कर रखा है ना आईटीआई, तो दो सौ पच्चीस पोस्ट है, अच्छा खासा पोस्ट है, बहुत सारे बच्चे इलेक्ट्रीशियन से करते हैं। सेकेंड मोस्ट पॉपुलर आईटीआई करने वाला बच्चा होता है कंप्यूटर ऑपरेटर प्रोग्रामिंग असिस्टेंट, जिसको कोपा बोलते हैं। क्या बोलते हैं भैया? सी ओ पी ए, कोपा। इसमें बहुत सारे बच्चे आप आईटीआई करते हैं, दो सौ चौबीस पोस्ट है। भैया फीटर ट्रेड कहाँ छोड़ रहे हैं भैया, फीटर भी बहुत सारे बच्चे हैं, दो सौ बाईस पोस्ट हो गया। अब देखो वेल्डर, गैस इलेक्ट्रिक का आपका दोस्तों बावन पोस्ट हो गया। मैकेनिक डीजल का आपका बयालीस पोस्ट है। इसके अलावा wireman, surveyor, draughtsman, civil, mechanic, turner, ये सब दोस्तों आपका मिला के पचास पोस्ट हो गया है। पंप ऑपरेटर वगैरह सारा कुछ मिला के। इस सभी के लिए दोस्तों आईटीआई आपने किया है दसवीं प्लस आईटीआई, या डायरेक्ट आपने आईटीआई कर रखा है तब तब भी भर सकते हो, दसवीं की कोई जरूरत है नहीं, लेकिन दसवीं के बाद जनरली बच्चे आईटीआई करते हैं। ठीक है, तो एनसीबीटी या एससीवीटी दोनों में से किसी एक से कर रखा है, अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, चलिए अब देखिए दोस्तों अप्लाई जो होगा ना एक सितंबर से अप्लाई होगा। नोटिफिकेशन ऑफिशियली आ चुका है, अप्लाई डेट एक तारीख से होगा सितंबर में, और सोलह सितंबर लास्ट डेट है। तो भाई आपको सोलह तारीख तक वेट करोगे, लास्ट में दिक्कत होता है। ठीक है, चलो पहले अप्लाई कर दो। और फी अप्लाई करते समय मात्र मात्र क्या शून्य नील बटा सन्नाटा जीरो रुपये लग रहा है, तो सबको अप्लाई करना है, ऐसा नहीं है कि अप्लाई नहीं करना है। जिसके पास क्वालिफिकेशन है जो मैंने बताया 10वीं कर रखा है या दोस्तों आईटीआई कर रखा है ना, भर सकते हो आप लोग, ठीक है। देखो इसमें एज जो काउंट हो रहा है 16 सितंबर 2023 से, इसमें आईटीआई पोस्ट के लिए आपका जो पोस्ट एज होगा ना 18 से 25 साल। अदर पोस्ट के लिए दोस्तों मिनिमम आपका 18, मैक्सिमम दोस्तों कोई सीमा है नहीं, अप्लाई कर सकते हो। 3 साल ओबीसी का और एससी एसटी का 5 साल का, जिसमें मान लो 25 साल एज मांगा गया तो भैया 28 साल ओबीसी एससी एसटी आपका 5 साल का थ्रू यानी 30 साल तक भर सकते हो, ठीक है। बाकी जो अदर पोस्ट है ना, ये वाला आईटीआई पोस्ट के छोड़कर ये फ्रेशर वाला जो एक पोस्ट हो गया ना, इसमें मैक्सिमम कोई लिमिट नहीं है। और इसके अलावा कुछ टेक्निकल आपका अप्रेंटिस का पोस्ट है, जैसे 215 पोस्ट हो गया, यहाँ पर ग्रेजुएशन अप्रेंटिस का पोस्ट है 101 पोस्ट है। तो ये सबने ग्रेजुएशन कर रखा है या दोस्तों टेक्निकल आपके पास कोई डिग्री वगैरह है ना तो उस पर भी है, तो इसके लिए एज नहीं चाहिए। तो ज़्यादातर बच्चे किसके किसमें अप्लाई करेंगे, एक तो सिक्योरिटी गार्ड 10वीं पास, बाकी ये वाला ट्रेड, ठीक है। बाकी तो हायर क्वालिफिकेशन पे है तो इसके लिए थोड़ा सा अलग था तो मैंने आपको बता दिया, ठीक है। अब देखो दोस्तों आपके मन में सवाल आएगा, सर इसमें एग्जाम तो है नहीं तो भैया सिलेक्शन कैसे होगा? सिलेक्शन आप लोग पूछोगे ना कि सिलेक्शन कैसे होता है। देखो इसमें दोस्तों परसेंटेज के आधार पर सिलेक्शन होता है। जिन बच्चों का ज्यादा परसेंटेज हो, अब एग्जाम्पल के तौर पर मान के लिए 10वीं वाला पोस्ट है, जिनका ज्यादा परसेंटेज है, ठीक है, परसेंटेज के आधार पर सिलेक्शन। अब आप जीडीएस का तरह मत समझ लीजिएगा ग्रामीण डाक सेवक भैया 90 99 100 चला जाएगा, नहीं। जिन बच्चों का 60 से लेके 60 प्लस है ना उनको अप्लाई करना चाहिए। 60 65 हमेशा कटअप जाता है, इससे ज्यादा नहीं जाता है। जीडीएस वाला थोड़ी है उतना चला जाएगा, समझ रहे हैं ना इस बात को, ये ध्यान रखिएगा। बाकी आईटीआई वाला जिन बच्चों का आईटीआई जो है ना उनका भी 60 प्लस है तो अप्लाई कर दीजिएगा। टेंथ प्लस आईटीआई का मार्क्स देखा जाता है, जिनमें ज़्यादा नंबर जिसका परसेंटेज होता है 60 65 के बीच में ही हमेशा सिलेक्शन होता है, तो उनको जरूर अप्लाई करना चाहिए, ठीक है। आईटीआई में अगर आईटीआई में तो भैया 70 75 80 तक आता है तो जरूर अप्लाई कीजिएगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पे एक साल का ट्रेनिंग का आपका दिया गया समय, एक साल तक ट्रेनिंग का पीरियड रहने वाला है। अप्रेंटिसशिप आपको पता है ना क्या होता है भैया, एक साल का आपको स्किल, अब भारत में स्किल इंडिया कार्यक्रम चल रहा है भैया मोदी जी, तो आपको पता है ना कि भैया स्किल इंडिया कार्यक्रम चला रहे हैं कि भैया 100 रोजगार सृजित करो, सबको स्किल सिखाओ, तो वही है। तो एक साल का आपका ट्रेनिंग यहाँ पर होने वाला है। अब अप्रेंटिस का फायदा पहले समझ लीजिए, उसके बाद सारा कुछ आपको जॉब प्रोफाइल के बारे में बताएंगे। अब देखिए दोस्तों, अप्रेंटिस का फायदा ये है ना कि भाई जो बच्चा अप्रेंटिसशिप किया हुआ है उसको रेलवे ग्रुप डी के वैकेंसी में 20% का रिजर्वेशन होता है। कितना भैया, थोड़ा बड़ा बड़ा लिख देते हैं, चलो 20% का रिजर्वेशन। अब मान के चलो आने वाले समय में भैया 4 साल वैकेंसी का हो गया, 1,04,000 पोस्ट वैकेंसी आई थी, सबका अब ज्वाइनिंग वगैरह सारा कुछ प्रक्रिया खत्म है, ठीक है। अब मान के चलो कोई फ्यूचर में अगर वैकेंसी आता है, रेलवे में 5 साल पे 6 साल पे एक बार वैकेंसी आती है, वैकेंसी आने वाली है, ग्रुप डी का भी एक चांस है, 4 साल हो गया तो 5 साल में आती ही तो एक बार देगा ही देगा।
अब देखो मानो चलो आपका दस हजार ही पोस्ट पर वैकेंसी आता है, एक एग्जाम्पल मान के चलते हैं, जिसमें से 20% यानी दोस्तों जो 2000 पोस्ट है ये अप्रेंटिसशिप करने वालों के लिए रहेगा रिजर्व, बाकी जो 8000 पोस्ट होगा ना ये दोस्तों नॉन अप्रेंटिसशिप वालों के लिए रहेगा। अब जिसमें दोस्तों अप्रेंटिसशिप में बच्चे कितना अप्लाई करेंगे, एग्जाम्पल ले लेते हैं। इसमें 2000 जो पोस्ट है ना इसमें बच्चा अप्लाई करेंगे भैया 20,000, एक एग्जाम्पल मान लेते हैं। और जो नॉन आईटीआई पोस्ट है इसमें अप्लाई करने वाले हैं दोस्तों लाखों में बच्चे, ठीक है, इसमें दोस्तों 20 लाख अप्लाई करेंगे। कारण क्या है, 10वीं पास मांगा जाता है। अब जहां 20 लाख जहां 20,000, समझ रहे हो ना। अब इसका दोस्तों 2000 यहाँ 8000 वैकेंसी, चार गुना वैकेंसी है, लेकिन भरने वाले कितना है, चार गुना है, बीस चालीस साठ अस्सी हजार है। भोजपुरी में समझा रहा हूँ, समझिए अब भाई, समझ रहे हो ना। तो ये एक चीज बहुत ही बड़ा बेनिफिट होता है, इसलिए कटअप कम जाता है। पिछला जो बच्चा अप्रेंटिस किया था 2019 में, पहले अप्रेंटिस से बच्चे कम करते थे, तो 40 नंबर 45 नंबर पर भी सिलेक्शन हुआ है ग्रुप डी का पिछला वैकेंसी का। अब तो बच्चा आईटीआई अप्रेंटिसशिप करने लगे तो थोड़ा बहुत कट ऑफ इंक्रीज होगा। अब मान के चलो दूसरे का जो है 70 कट ऑफ गया था, आप लोगों ने देखा था ना कट ऑफ भी किसी किसी पर 70 72 हुआ था, बाकी आप लोगों का भैया 50 से लेके 55 के बीच में हो जाएगा अप्रेंटिसशिप करोगे तो। ये बेनिफिट है ग्रुप डी में 20% का रिजर्वेशन होगा, ये ध्यान रखिएगा। तो ये बेनिफिट है। अब आपको सैलरी भी मिलेगा, एक साल अगर आईटीआई पोस्ट के लिए आप है ना तो सतहत्तर सौ रुपये है, दो साल अगर आईटीआई आपके पास है डिग्री तो आपका आठ हज़ार पचास रुपये सैलरी है। और फ्रेश है जो केवल 10वीं पर ये वाला पोस्ट, इसमें छः हज़ार सैलरी है। अप्रेंटिसशिप होता है एक साल के लिए, ये परमानेंट जॉब मत समझिएगा इसको। ये दोस्तों मात्र आपका सर्टिफिकेट कोर्स होता है, प्राइवेट जॉब हाथों हाथ मिल जाएगा आपके पास, ये अप्रेंटिसशिप सिखाया जाएगा ना आपको, स्किल सिखाया जाएगा। स्किल इंडिया आपको जो डिग्री मिलेगा ना उसमें रहेगा भारत सरकार का स्किल इंडिया का तहत अप्रेंटिसशिप का डिग्री। प्राइवेट कोई भी कंपनी में जाओ, मारुति है, सुजुकी है, होंडा है, हीरो है, महिंद्रा, कोई भी कंपनी में, एक मैंने तो कार वाला कंपनी का नाम लिया, ऑटोमोबाइल वाला का, उसमें जाओगे ना तो आपका बहुत सारा बच्चों को ढूंढता है कि भैया हाँ सरकार की तरफ से काम सीख के जाओगे, ऐसा नहीं है भैया इधर उधर से पढ़ नहीं है डिग्री केवल ले लिए, काम सिखाया जाएगा। और ये आपको सैलरी भी इतना कुछ मिलेगा जिससे आपका गुजारा हो जाएगा, रहने का खाने का खुद से व्यवस्था करना होगा। मतलब सतहत्तर सौ एक बच्चा थोड़ी रहेगा, आप लोग दो तीन बच्चे एक रूम ले लेना, चार हज़ार पाँच हज़ार रूम का लगेगा, उसमें दो दो हज़ार बाकी खाने पीने में बचने वाला नहीं है। हाँ आपको साथ में काम भी कर सकते हो, पढ़ाई भी कर सकते हो, ये बेनिफिट है। और बाकी तो ग्रुप डी के लिए आपका आगे का फ्यूचर सिक्योर होगा, नहीं तो प्राइवेट जॉब अगर मानो चलो सरकारी जॉब कभी नहीं होता है, मानो चलो एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, तो भैया प्राइवेट जॉब हो जाएगा ना, क्योंकि आपके पास काम सीख लोगे, सरकारी डिग्री रहेगा, तो ये फायदा है। और एक भी रुपये आपका लगने वाला नहीं है, उल्टा सरकार देगा। और ड्यूटी क्या होगा, अब मान चलो इलेक्ट्रीशियन का काम है, इलेक्ट्रीशियन संबंधित आपका काम सिखाएगा, वेल्डर को वेल्डर से मैकेनिक, मतलब आईटीआई को आपका काम रहेगा, ठीक है। और ड्यूटी 10 बजे से गए, 1 बजे तक काम किए, फिर लंच हुआ, फिर दोस्तों 4-5 बजे तक खत्म।
उसके बाद पढ़ाई करो रूम पर अपना चार पांच बच्चा बैठ के, अब ऑनलाइन तो पढ़ाई हो रहा है, कोनो कोचिंग वगैरह जाना है, तो यही फायदा है। तो ये मैंने बता दिया, ये वेस्टर्न कोल फील्ड में अलग अलग सेक्टर में वैकेंसी है, तो आप, आप लोग देख लीजिएगा। अप्लाई करते समय एक तारीख से अप्लाई होना स्टार्ट होगा, ठीक है। चलो दोस्तों, तो फिलहाल वीडियो में बस इतना ही रखते हैं। कोई सवाल हो, कोई डाउट हो तो कमेंट के माध्यम से पूछ लीजिएगा। चैनल जरूर SUBSCRIBE कीजिएगा, ठीक है, और बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। कोई भी लेटेस्ट वैकेंसी है सबका अपडेट मिल जाएगा। अगर इसका पीडीएफ चाहिए ना तो मैं दोस्तों टेलीग्राम पर डाल दूंगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, और टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लीजिएगा। डेली क्विज होता है, लेटेस्ट वैकेंसी का अपडेट मिलता है, साथ में दोस्तों किस वैकेंसी का एडमिट कार्ड आया है, किसका आंसर की जारी किया गया, सारा इन्फॉर्मेशन मिलता है, ठीक है। धन्यवाद।